तो दोस्तो आज की इस वीडियो में सीखेंगे धववा DBR को कैसे आप रिसेट करते हैं एमेल आइडी अगर आपका पड़ा हुआ है तो उससे कैसे रिसेट करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो हम यहाँ अगर पासवर्ड ट्राइ करते हैं Edmin का Edmin डाल करके तो पासवर्ड नहीं कोला है तो पासवर्ड ये देखिए यहाँ पर हम फार्गेट पासवर्ड करेंगे इस पर क्लिक करेंगे तो वी नीड तो collect वाड़ इमेल आइडरेस माइडरेस इसकी जरूरत है device का mag address और email address अगर पड़ी हुई है तो उसी पे आपको code भेजा जाएगा security code तो continue करना है ओके और यहाँ पे यह चीज scan करके हमें mail करना होगा इस ID पे तो हम आगे हैं अपने phone में और हम open करेंगे DMSS और यहाँ me पे click करेंगे और उसके बाद हम जाएंगे tools manager journal sorry journal में नहीं tools manager में होगा और tools manager में जाने के बाद device password management में जाएंगे और यहाँ पे QR scan करा लेंगे scan हो गया है तो यह scan हो गया है और mail पे अब verification code आ जाना चाहिए तो verification code मैं gmail open करता हूँ gmail open करता हूँ gmail हमारा है तो यहाँ gmail मैंने open किया और यहाँ मैं switch करूँगे gmail तो देखिए password यहाँ पे आ गया है password तो यहाँ पे लिखा है इसे number last का यह लिखा हुआ है और code आया है अब यही code हम डालेंगे तो code यहाँ पे पढ़ चुका है उसके बाद हम next करेंगे तो यहाँ पे आपको password नया बनाना होगा तो मैं password बना ले रहा हूँ admin admin at the rate 123 और यहाँ confirm करेंगे admin admin at the rate 123 और यहाँ करेंगे ok तो operation success हो गया ok करेंगे यहाँ पर अब हमें यह password जो मैंने बनाया था और डालेंगे admin at the rate 123 तो यहाँ पे हमारा जो है dbr open हो गया है I hope की वीडियो आपको informative लगा होगा अगर यह वीडियो आपको informative लगा तो चैनल को subscribe कर लिजिए साथ में bell icon दबाई यह और इस वीडियो को अपने दोस्तों में जादस जादस एर कीजी अपने दोस्तों में जादस जादस एर कीजी